तो यहां पर यह गार्डन बनाए गया है काफी अच्छा सा गार्डन है और यहां पर यह पाथ बनाए गया है चलने के लिए आप यहां पर काफी अच्छा से वाउप कर सकते हैं गार्डन है वहां थोड़ी दर बैटके एंजॉई कर सकते हैं और जोदी हमाय थे फ्रेंड्शिप देता है इसलिए अब दिख सकते हैं काफी भीड़ती सब लोग आयते फ्रेंड्शिप दे बनाने के लिए तो यह है अर्जुन रत महा भारत का एक लोग दिया गए इसमें और इसके चारो तरफ गार्डन है बहुत ही सुन्दर गार्डन है और फिर हम दोनों ने यहीं पर वॉक किया थोड़े देर यहीं बैठके हमने टाइम स्पेंट किया अच्छा लगा हमें बहुती फिर हमने सचे चलो थोड़े आइस क्रीम खा लेते तो सामने यह शॉप थी वहां पर हम लोग चले गए आइस क्रीम लेने के लिए तो यहां पर ममी ने लिया कुलफी और मैं ली चोकोबार और बस फिर यहां से हमने आइस क्रीम ली और हम बाहर बैठके आइस क्रीम खाए और हम सोच रहे थे कि कब लाइट अन हो जाए जो अरजुन रथ है वहां पर क्योंकि वह हम सोच रहे आपको नाइट व्यू दिखा है जो लाइट ऑन होती तो बहुत ही अच्छा लगता है पर हम काफी देर बैठे साथ बज गेते पर तब भी लाइट्स ओन नहीं हुई अंदेरा हो गया तो यह हम दोनों बैठ कर रहा हम से आइस्क्रेम इंजॉय करते हुए और उसके बाद दुरत की लाइट्स ओन नहीं हुई तो हम वहां से निकल गए हम आपको हम इसके पहले भी की गए थे अरजुनरत तो हम वह क्लिपिंग आपके साथ शेयर कर देंगे तो आप देखेगा रात का कितना अच्छा व्यू लगता है जब लाइट्स ओन हो जाती है तो इस व्लॉग में बस इतना ही हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए को सबस्टा आप देखेजी और देखेगा ड्सक्रेट को सब्सक्राइब कर देखेगा थाट।